एक दौर में खराटे को सामन ने माना चाता था लेकिन अध्यन से पता चला है कि यह मदू में हैं उच्छे रक्तचाप, हाइपर टेंशन जैसे बिमारियों से भी कही ज़ादा खातक है खराटे, हाट अटेक और ब्रेंस टोक का कारण बन रही हैं लेकिन 80-90 फीसिदी लोग इससे अंजान हैं ऐसा आयोजित पत्र परिशत के दौरान, क्रिटिकल केर हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टिटूट के डॉक्टर विवेक गुपता द्वारा बताये गया चिकित्सक अब इस समस्या से अफगत हो रही हैं और मरीजों को जाकरुक भी कर रही हैं पद्रकारों से चर्चा में स्लिप मेडिसिन एंड क्रिटी केर विशेशग्य डॉक्टर विवेक गुपता ने बताया कि खराते का समय पर इलाज नहीं कराया तो ये जानलेवा बिमारी अब्स्टेक्टिव स्लिप अपनिया में बदल जाता है इसमें सोते समय सास अवरुद्ध होनी की समस्या उत्पन्न होती है इससे हार्ट अटैक और बेन स्टोक होनी के मामले बड़े हैं खुन में ऑक्सिजन कस्तर कम हो जाता है मशीन का उप्योग कर या सरजरी के माध्यम से इसका नेदान किया जा सकता है कोई दवा इस पर कार कर नहीं हार्ट अटैक होना लाकवा मानना जो से मालूम नहींना कि इसके जो कारण है मुझे बीपी का कारण और शुग नहीं होना या सास कारान यह मुख्यकारन होता है और यह बहुत सारी पैशिंट पीशिंट्स है एक महत्पून कारण होता है जैसे कि बीपी, शुगर और कोलिस्टॉल मिलकी जो हार्ट का अटेक का जो कारण बनते हैं यह उससे भी एक बड़ा कारण होता है हार्ट अटेक और लखवे का सास अफरुद्ध होने की परिस्तिती में इडर्निलिन हार्मोन का रसाव होता है जो हार्ट अटेक और ब्रें स्टोक के लिए जिम्यदार हो सकता है इस तौरान डॉक्टर उर्वशी गुपता ने बताया कि मोटापे को कम कर खराटे की समस्या से बचा जा सकता है लेकिन इसक केमरा परसन राज कुमार मोहड के साथ शिति जादेश मुक की रिपोर्ट